लंडन से वापस भारत लोटी बॉलिवुट सिंगर कनीका कपूर का कॉरोना वाइरस टेस्ट जब किया गया, उसका रिजल्ट पॉजिटिव आया कनीका को कॉरोना पॉजिटिव पाया गया जिसके बाद वी टाउन के गल्यारों में हडकंप मच गया, जहां एक तरफ लापर वहा हो जाने को लेकर कनीका के खिलाफ तीन FIR दर्च की गई, वही इन सब के बीच में कनीका कपूर ने जिन पार्टियों को अटेंट किया था, ज जहां एक तरफ कनीका की अपनी रिपोर्ट नेगेटिव फाइनली आ गई है, वही उन लोगों से बातचीत की गई, चो कनीका के संपर्क में आए और उन लोगों ने 14 दिन तक अपने आपको क्वारिंटीन करने का एक्सपिरियंस शेयर किया है, परिवार और दोस्तों से अ नूफा लाल कनीका कपूर की पार्टी में शामिल हुई, वो बताती है, मेरी शादी हो चुकी है, लेकिन मैं मा के घर रह रही थी, जिस दिन कनीका के कॉरोना पॉजिटिव होने पर हम सब को जानकारी मिली, सबसे पहले खुद को क्वारिंटीन कर लिया, घर में रहते एक लेडी बताती है, कनीका मुंबई से लोटी तब मेरी मुलाकात कनीका से गुई, जैसे ही मुझे पदा चला कनीका को कॉरोना हो गया है, मुझे लगा मुझे भी हो जाएगा, स्वास्त विभाग के टीम ने सेंपल लेकर जाच कर वाई, रिपोर्ट नेगिटिव आई, लेकिन डॉक्टर्स ने कहा कि कॉरोना के लक्षन 14 दिन तक आती है, मैंने खुद को कॉरिंटीन कर लिया, 14 दिन दिमाग में हर पल सिर्फ कॉरोना का खयाल आता था, खुजली होती तब भी यही महसूस होता कि कहीं कॉरोना तो नहीं हो गया, गोमती नगर में रहने वाली क्युपती कहती है, मेरी मा कनीका के संपर्क में आई, उन्हें क्वारिंटीन करने के बाद भी डर लग रहा था, कहीं वो भी संक्रम इतना हो जाए, उनकी उम्र पी ज्यादा है, इम्यूनिटी कमजोर है, ऐसे में मैं दिन भर निट पर सर्च करती कॉरोना के क्या लक्षन ह रोज यही सिलसिला चलता, बहुत मश्किल से ये चौदा दिन बीते हैं, यानि कनीका कॉरुना पॉजितिव हो जाने के बाद हॉस्पिटल में रहीं, चौदा दिन उनके लिए मुश्किल थे, लेकिन कनीका के संपर्क में आई लोगों के लिए भी ये चौदा दिन काफी म बोट